तो बाई अभी यह वाला जूप देख रहे हैं सामने यह वाला पूल यह नया बना है यह देखलो भाई किया गज़ा हैलो वैल्कम बैक टूठ तो टौठ फीछ देख रहे होंगे आप गएलेकसी स्वींग पूल लिखा आ तो सही देख रहे हैं मैं अभी हूँ गैलेक्सी स्विंग पूल में तो अभी अंदर चल के आपको व्यू पूरा दिखाऊंगा और प्राइजी बताऊंगा लेकिन लाश्ट में तो चैनल पर नए है तो चैनल को सब्सक्राइब करिए पुराने है तो लाइक से और कमेंट जरूर करिए तो चलिए चलते हैं यह उन्नाव वाला जी वाला रोड है और यह हमें यह वाला रास्ता पकड़ना है नहर के पास वाला तो चलिए चलते हैं तो खाइस अभी हम आ चुके हैं गैलेक्सी स्विमिंग पूल में सामने एक और स्विमिंग पूल है गोल्डन स्विमिंग पूल तो चलो अभी चलते हैं अंदर पार्किंग की कोई दिक्कत नहीं है यार बहुत बड़ा एरिया है यहां पी भी पार्क कर सकते हैं तो गाइस यह जो गेट है यहीं पे आपको टिकेट लेना पड़ेगा उसके बाद आपको लॉकर भी मिलेगा यह लॉकर सुबिदा है यह है लॉकर और अब दिखाते हैं कुछ पूर्च के लिउड तो गाइस इस पूल में बच्चों का खासकर ध्यान रखा गया है यह जो पूल देख रहे हैं यह छोटा है किट्स सेक्शन है और वह इसके बगल वाला है वह बड़ो के लिए इसकी ज्यादा गहराई नहीं है लगबग दो डाही फिट गहराई होगी इसकी तो चलो अभी चलते हैं उस तरब को और दिखाते हैं आप लोग को कुछ व्यूज तो यह वाला सेक्शन है यह बड़ो के लिए यह वह इसकी गहराई लगबग साड़े पाच फिट गहराई है यहां इस तरफ इस तरफ कम है और इस तरफ को ज्यादा है तो बाई अभी यह वाला जो को देख रहे हैं सामने यह वाला पूल यह नया बना है यह अभी तक था नहीं लेकिन अब जो है यह नया बन चुका है और यह स्रिप वैसे बच्चों के लिए है जो तैरना नहीं जानता वो यहां पर तैर सकता है फिल्टर वगेरा सब लगे हुए है तो पानी चंता रहता है यह देख रहे हो जादा गेराई नहीं है चोड़े चोड़े बच्चे भी यह उसमें तैर रहे है जाओ जाओ जल्दी जाओ बहुत सारे बच्चे आते हैं यार यहां पर मजे करने के लिए और यहां पर है गहरा थोड़ा गहरा है यह देख लो हाँ अच्चा भाई है तो भाई बहुत ही मजेदार लगता है यार गर्मियों तो जादा ही यार ठंडक की जरूवत होती है तो भाई देखो भाई भी अभी चंप मारेगा गजब की डाइब देख लो भाई इस तरफ ज्यादा गहरा है अगर आप लोग आते हैं तो इस तरफ ज्यादा ना आए अगर तैरना नहीं आता क्योंकि आप डूब भी सकते हैं और उस तरफ को थोड़ा हलका है पल्ट जाओ जेवाद यह देख रहा है ऊपर से भी यहार पूरी दार लगी यार अभी लाइ अब आपने अगरे अगरे तो गाइस यहां पर साफ सपाई का भी बिसेज ध्यान रखा जाता है यह देख लो भाइया जो है निकाल रहे हैं कचड़ा अगरा यहां पर जो डला रहता है वो निकाल देते हैं और यहां पर यह देख लिए यह साउंड अगरा लगे हैं लाइट नहीं आ रहे नहीं तो यह बचते नजर आएंगे पूल पार्टी होती है गजब मज़ा आता यार और चेंजिंग रूम में हैं यहां पर प्रॉपर चेंजिंग रूम हैं यह देख सकते हो कि चेंजिंग बने हुए हैं तो आप चेंज वागरा कर सकते हैं और यहां पर आप शावर ले लीजिए बढ़िया सा और इसमें यह लोकर है यहां पर अपना सामान वागरा रख सकते हैं बीड देखो यार क्या गजब बीड होती है यार करक्या चलते हैं देखाते हैं केंटींल यहां पर कैंटींल बनी हुई हैं तो अगर ठक जाएं आप तयरते तयरते फूल में तो आप कुछ खावी लीटेएगे चलो देखाते हैं केंटी में कि यहां पर पेटी वगएरा खा सकते हैं यार अगर आप तक जाए तो और मुमुच भी मिलते हैं यहां पर यहां पर बढ़िया सीन दिया है आर्क दिया है यहां पर आराम से बैठ जाओ यार बच्चे बड़ा मोच करते हैं ना मज़ा आ रहा है प्राव वाला यहां बैठ बनाए इसक्सिफसम्न तो अबीस में काम होना है यहां पर जाली अगराख लगेности अभी फिलाल लगी नहीं लेकिन मज़ा नहीं सकते आप अगर आप तैरना नहीं जानते तो इसमें आके नाईए और अगर बच्चे हैं तो किट सेक्षन होदा रहे तो उसमें नाईए तीन आपस कैसा लगा नाके अच्छा मज़ा आ रहा है मज़ा फुल मज़ा फुल इसका एड्रेस वागेरा में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा तो आप आ सकते हैं और मज़े उठा सकते हैं तो काईस कर लेते हैं इसके प्राइस की बात तो यार इसका जो टिकेट है पचास रुप जो की सिक्योर्टिफीस होगी पचास रुपए लोकर की वह आपको बापस कर दिये जाएंगे जब आप जाएंगे यहां से तो कुल मिलाके आपको पचास रुपए खर्च करने और पूल में मज़े करिए आके अगर यह वाला व्लॉग आपको अच्छा लगे चैनल को सब्सक्राइब करिए क्या करिए जोड से वोलो तो सब्सक्राइब करिए मिलते हैं नेक्ट व्लॉग में तब तक के लिए जैनल